ये जो सारे लोग हैं इंडिया के वन ऑफ द मोस्ट खूंखार गैंग के मेंबर्स हैं, dandupalya gang. इस गैंग के सारे लोग पूर्णिमा की रात को मुर्गे के खून से अपने वेपन्स को धोते हैं एंड साथ ही साथ उस मुर्गे और गधे के खून भी पीते हैं एज ए रिचुअल्स। गैंग के लोग जब भी किसी को मारते तो उसका गला काट कर मारते हैं एंड गला काटते वक्त they use to follow the same pattern, या यूं कह लो कि उस पैटर्न से गला काटने का इनका एक ट्रेडमार्क बन चुका था। एंड गला काटने के बाद विक्टिम जब सांस लेने के लिए तड़पता तो उसकी आवाज को सुनकर ये लोग काफी इंजॉय करते थे। dandupalya gang अटैक करने से पहले घर का रेकी करवाता था एंड ये लोग उसी घर पे अटैक करते थे जिस घर में कुत्ते नहीं होते थे। यहाँ तक कि गैंग के कुछ मेंबर कोर्ट रूम में ट्रायल चलते वक्त जज को मारने की धमकी दे दी थी एंड इस कारण से कुछ महीनों तक इस केस की सुनवाई भी नहीं हुई थी। एंड इन बिटवीन 1996 टू 2000 ये गैंग काफी ज्यादा एक्टिव था। But the question is who were they, what was their history and ये लोग इतना पावरफुल बने कैसे? चलो जानते हैं इस केस को। सी, क्राइम की दुनिया में ज्यादातर केसें आपको लगेगा कि इससे ज्यादा खूंखार कुछ और केस हो ही नहीं सकता है, लेकिन ठीक अगला केस आपको इससे भी ज्यादा ब्रूटल और खूंखार मिल जाता है। केस शुरू करते हैं। Karnataka के बेंगलोर से करीब एक घंटे की दूरी पे एक गांव है जिसका नाम है dandupalya, और जिस गैंग के बारे में आज बात कर रहा हूँ उस गैंग का नाम इसी गांव के नाम से पड़ा था, dandupalya gang. dandupalya गांव में अराउंड 1930 से लेकर 1940 के बीच में आंध्र प्रदेश से कुछ लोग माइग्रेट करके आए थे एंड इनमें से एक था वेंकटा स्वामी। एंड बहुत ही कम समय में ही became the bloody rich, like really rich. उस वक्त पे इसके पास करीब 200 से ज्यादा भेड़ें थीं, 2-3 बैलगाड़ियां थीं, काफी सारा सोना था and a hell lot of cash to show off. But किसी को कुछ पता नहीं चल रहा था कि अचानक से आदमी इतना अमीर कैसे बन गया। इस छोटे से गांव में लगभग 400 परिवार रहते थे एंड उनमें से 98% of them belong to Kuruba community, जो कि मोस्टली कैटल फार्मिंग करते थे। एंड गांव के सभी लोग इसको देख के सोचते रहते थे कि आखिर ये बंदा ऐसा क्या कर रहा है कि इतना ज्यादा अमीर होते जा रहा है दिन प्रतिदिन। फिर अचानक से गाँव में एक दिन पुलिस आती है एंड वो स्वामी को ढूंढ रही थी, लेकिन उस गांव में वेंकटा स्वामी नहीं था, वो कहीं और से पकड़ा जाता है एंड पकड़े जाने के बाद वो जेल जाता है। उस वक्त पे उसके ऊपर करीब 40 से 50 रॉबरी के केसेस थे। जेल में लगभग वो 3 महीना रहता है, उसके बाद वापस गांव आता है एंड जेल से वापस आने के बाद guess what, he became more गुंडा एंड मोर पावरफुल। अब गांव वाले इसकी सारी करतूत जान चुके थे एंड क्योंकि इस गांव की सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड काफी ही ज्यादा पुअर थी, तो वहां के हर एक यंग लड़के स्वामी बनना चाहते थे, वो बहुत जल्दी अमीर बनना चाहते थे स्वामी की तरह। एंड तभी स्वामी ने अपने दोस्त मुनियप्पा एंड हनुमा के साथ मिलकर एक गैंग की शुरुआत की, dandupalya gang की। इस गैंग में लोग हर उम्र के लोगों को रिक्रूट कर रहे थे, औरतें, बच्चे, सभी को। यहाँ तक कि स्वामी ने आगे चल के अपने बेटे और बेटी को भी इस गैंग में इंक्लूड कर लिया था। एंड गैंग के सारे मेंबर्स को काफी ब्रूटल ट्रेनिंग दिया जाता था, उन्हें काफी क्रूर बनाया जाता था। आगे बताता हूँ कि इन्हें कितना हैवान बनाया गया था। अब यहाँ से इन लोगों का असली गेम शुरू होता है। सबसे पहले इस गैंग के कुछ फीमेल मेंबर्स रेकी करने के लिए निकलते थे। ये लोग ज्यादातर उन घरों को टारगेट करते थे जो गांव और मोहल्ले के सबसे किनारे पे होता था एंड घर में जितना ज्यादा से ज्यादा कम मेंबर हो सके ये लोग उसी घर को चुनते थे। एंड फिर कभी टॉयलेट क्लीनर बन के, कभी चूड़ी बेचने वाली बन के उस घर के अंदर जाते थे ये लोग। एंड घर के अंदर जाके हर एक छोटी छोटी चीजें वो लोग नोटिस करते थे। Where is the entry of the house, where is the back door of the house, telephone का वायर्स कहाँ से गया है, इलेक्ट्रिक का मेन स्विच किधर है, हर एक छोटी डिटेल से लोग नोटिस करते थे। एंड इस सारे कामों का ध्यान गंगमा के जिम्मे था। एंड इस गैंग का एक कंडीशन था, सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन, ये लोग उस घर को चुनते जिस घर में कुत्ता नहीं होता था। इनका मानना था कि कुत्ता घर में कियोस क्रिएट कर देगा। पूरा डिटेल्स कलेक्ट करने के बाद ये लोग डाका डालने के लिए एक डेट फिक्स करते थे एंड उस डेट को रात में ये लोग ड्रिंक करते थे एंड ड्रिंक करने के बाद हैवानियत पे निकल जाते थे। कुछ लोग घर के मेन डोर से और कुछ लोग बैक डोर से घुसते एंड कुछ लोग आसपास के घरों में बाहर से ताला मार देते थे ताकि कोई चिल्लाए भी तो वो लोग घर से बाहर ना निकल सकें। एंड फिर इलेक्ट्रिसिटी एंड टेलीफोन का वायर कट कर देते थे। अब घर में घुसने के बाद ये लोग लूटपाट करते हैं, कैश, ज्वेलरी, हर एक वैल्यूएबल चीज ये लोग अपने पास ले लेते हैं। एंड घर को लूटने के बाद घर के मेंबर्स को ये लोग रेप करते हैं। औरत, मर्द, बच्चे लोग किसी को भी नहीं छोड़ते थे। एंड ये घिनौनी हरकत करने के बाद ये लोग घर के सारे मेंबर्स का गला काटते हैं। एंड ये लोग हर एक मर्डर में सेम तरीके से गला काटते थे, पूरा का पूरा एक पैटर्न फॉलो करते थे। गैंग के सारे मेंबर्स अपना ट्रेडमार्क बना लिया था गला काटने का। गला काटने के बाद जब विक्टिम तड़पता रहता था ऑक्सीजन के लिए तो वो लंबी साँसें लेने की कोशिश करता था एंड उस आवाज को सुनकर ये लोग काफी खुश होते थे, उसे एंजॉय करते थे। And just to listen that particular sound ये लोग किसी को भी नहीं छोड़ते थे, ना बच्चे को छोड़ते थे ना बूढ़े को छोड़ते थे, किसी को नहीं छोड़ते थे। And according to some report they also use to have sex with the dead. अब जितने भी लूटे हुए गहने या कोई भी वैल्यूएबल्स होता था उसको ठिकाने लगाने का काम गंगमा के जिम्मे था। वो ज्वेलरी को सबसे पहले हथौड़े से तोड़ती थी एंड तोड़ने के बाद उसे ठिकाने लगाने के लिए अपने रिसीवर्स को दे देती थी। एंड ये लोग उस वक्त पे तीन स्टेट में ऑपरेट कर रहे थे, Karnataka, तमिलनाडु एंड आंध्र प्रदेश। एंड ये लोग सबसे ज्यादा उन्नीस सौ छियानवे से लेकर दो हज़ार के बीच एक्टिव थे। अब अचानक से लूटपाट और मौत की खबरें बढ़ने लगी थी, हर जगह दहशत फैल रहा था, लेकिन पुलिस के पास कोई भी सुराग नहीं था कि कौन है ये लोग एंड ऐसा क्यों कर रहे हैं। एंड इधर गैंग एक जगह पे हमला करने के बाद ये लोग अपना लोकेशन बदल लिया करते थे। एंड ये सारे के सारे लोग काफी सिंपल रहा करते थे। They used to dress like poor farmer to look familiar with everyone. Gang के सारे मेंबर्स चार भाषा बोलते थे, तेलुगु, कन्नड़, तमिल एंड हिंदी। इस गैंग में पच्चीस से चौंतीस साल के लोग ही रहते थे। उसके ऊपर वाले लोगों को मैनेजमेंट का काम दे दिया जाता था। एंड सारे के सारे मेंबर्स पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल किया करते थे। एंड वन मोर थिंग, ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है एंड काफी डिस्टर्बिंग भी है। This gang used to follow a ritual. हर एक फुल मून को गैंग के सारे मेंबर्स अपने वेपन्स को मुर्गे के खून से धोते थे एंड धोने के बाद उस मुर्गे के खून को पीते थे, गधे के खून को पीते थे। उन लोगों का मानना था कि ऐसा करने से वे क्राइम करते वक्त स्थिर रहेंगे, वो लोग घबराएँगे नहीं। वियर्ड नो? अब तक लगभग अस्सी मर्डर हो चुके थे, लेकिन किसी को कुछ पता नहीं था कि कौन लोग इस काम को अंजाम दे रहे हैं। एंड इस क्राइम को इंस्पेक्टर एन चलापाती इन्वेस्टिगेट कर रहे थे। इन सारे क्राइम में चलापाती को कुछ पैटर्न दिखाई देता है। गला काटने का तरीका बिल्कुल सेम, जितने भी घरों में क्राइम हुआ था, वो या तो गाँव के सबसे किनारे में था या किसी मोहल्ले के सबसे किनारे में पड़ता था। जिस जिस घर में ये क्राइम हुआ था, उसमें करीब ज़्यादा से ज़्यादा दो चार मेंबर रहा करते थे। एंड क्राइम करते वक्त आसपास के घरों में ताला मारा जाता था। एंड ये सारा पैटर्न एन चलापाथी नोटिस किए एंड फिर इन्वेस्टिगेशन में लग गए। तभी पुलिस ये पता करने में जुट जाती है कि आखिर जो भी गहने ये लोग चुरा रहे हैं, उसे बेच किधर रहे हैं। एंड फिर कुछ दिन बाद पुलिस को सुनार के माध्यम से खबर मिलती है कि उस सुनार के पास कुछ चोरी के गहने आए हैं। पुलिस उस ज्वेलरी को लेकर पता करने में लग जाती है जहां जहां पे क्राइम हुआ था। एंड फिर कुछ दिन बाद ये कंफर्म हो जाता है कि ये लोग उसी ग्रुप से जुड़े हुए हैं जिसकी तलाश में पुलिस लगी हुई है। पुलिस इनके गैंग के छह मेन मेंबर्स को गिरफ़्तार कर लेती है उन्नीस सौ निन्यानवे में। एंड उस वक्त पे एन चालापाथी हीरो बन गए थे। हर जगह उनकी तारीफें हो रही थी इस गैंग को पकड़ने के लिए, लेकिन इसका एक रिपर्कशन भी था। फिर इस गैंग के जो मेंबर्स बाहर थे, वो एन चालापाथी को डेथ थ्रेट्स देने लगे थे। चलापाथी अपने सिक्योरिटी के लिए गवर्नमेंट से हेल्प मांगते हैं, लेकिन कोई सरकार इनकी मदद नहीं करती है। फिर चलापाथी अपने घर में दो तीन ट्रेंड कुत्ते पाल लिए थे अपने और अपने परिवार को रक्षा करने के लिए। एक अप्रैल 2006 को जो जज इस केस की सुनवाई कर रहा था, उसे भी जान से मारने की धमकी दी जाती है। एंड ये धमकी कोर्ट रूम में ही मिली थी ड्यूरिंग ट्रायल्स। एंड जिस कारण से कुछ महीनों तक इस केस की सुनवाई भी नहीं होती है। लगभग पचहत्तर लोग इस गैंग से जुड़े हुए थे एंड उनमें से ग्यारह लोगों को फांसी की सजा होती है। कुछ को उम्र कैद, कुछ को कुछ सालों के लिए जेल होती है एंड कुछ लोगों के ऊपर सिर्फ़ फाइन लगा के छोड़ दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि अभी भी कुछ दोषी ऐसे हैं जो पकड़े नहीं गए हैं। हालाँकि इस गैंग के द्वारा अब क्राइम बिल्कुल खत्म ही हो गई है। सो ये थी आज की केस स्टडी। बाय।